हेलो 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 फ़ोन बंद हो गयो हेलो नगा कौन कौन
नमस्कार, ये तस्वीरें मैं आपको ग्राम पंचायत रातड़ी और पंचायत समिति शिव जिला बाड़मेर की दिखा रहा हूँ। ये तस्वीरें किशन गोदारा के घर की है। किशन गोदारा करीबन दो महीनों से इसी हालात में इस जंजीर से बंधे हुए हैं। इनके माता व इनकी पत्नी का कहना है कि करीबन दो सालों से इसी तरह से बीमार है और जब आसपास पड़ोसियों की शिकायतें मिलने लगी, उसके बाद इन्होंने इन्हें इसी जंजीर से एक पेड़ के नीचे बांधकर छोड़ दिया। आप सभी भामाशाहों से निवेदन रहेगा मेरा कि इनका ज़रूर, इनकी ज़रूर मदद करें। इनके दो बेटे व एक बेटी है। एक बेटी पाँचवीं क्लास में पढ़ती है और एक बेटा है छोटा, जो जिसकी आँख में चूना जाने के बाद इनकी ये हालात हुई है। वो फ़िलहाल अभी जोधपुर है। इनकी मैं आपको बैंक डायरी आपको एक बार दिखा दूँ। ये इनकी बैंक डायरी है और आप सभी भामाशाहों से मेरा निवेदन रहेगा कि आप इनकी एक बार ज़रूर मदद करें। ये आप सभी से मदद की गुहार लगा रहा है किशन गोदारा। इनके पास में इनकी पत्नी है जो इन, इनका ध्यान रखती है और इस साइड में इनकी माता है जो भी विकलांग है। किशन के पिता का साया इनकी आठ साल की उम्र में ही उठ गया था। उसके बाद में किशन ने अपना होश संभाला और इनकी दो बहनें हैं, उनकी भी शादी हुई। अभी फ़िलहाल किशन रातड़ी गांव में एक काश्तकार बन के रह रहा था। उसके बाद में इनकी ये हालत हुई। ये जो आप खेत देख रहे हो, इसमें किशन फ़िलहाल काश्तकार है और इनकी पत्नी और इनकी जो माँ है वो इस खेत में काम करती है। आपका एक बेटा है, वो क्या करता है? आपने बताया कि एक आपकी बेटी है, पाँचवीं क्लास में पढ़ती है और एक बेटे के आँख में चूना चला गया, तो एक और बेटा वो क्या करता है?
छोटा छोटा है टाबर।
वो कितना, कितनी उम्र है उसकी?
कोई पाँच बरगा कोई हाथ
एक पाँच बरस का है। वो अभी कहाँ पे है?
हाँ वहीं है।
अभी घर पे है। अच्छा ठीक है, मौसी के गया हुआ है। देखिए इनके जो बेटे हैं, वो एक बेटी कहाँ पे है आपकी?
भाई माई अंग वो दिमाग में ही भड़को तो गालो काटता ना करते जंटा डरता देखिया।
अच्छा, मासी के गए है। इनके जो बेटे हैं और जो बेटी है, एक जोध जोधपुर है और दो बेटे और एक बेटी और एक बेटा दोनों ही अपने मासी के घर पे इन्होंने छोड़ा है। इनकी दिमागी हालत सही नहीं होने के कारण इन्होंने अपने बेटे और बेटी को मासी के घर छोड़ा है। और किशन है जो सरकार से ही नहीं, जितने भी भामाशाह है उनसे भी मदद की गुहार लगा रहा है। देखिए तस्वीरें आपको मैं दिखा रहा हूँ ग्राम पंचायत रातड़ी की, जिसमें किशन गोदारा जो कि करीबन दो सालों से बीमार है और पैसे ना होने के कारण इसी हालात में यहाँ पर जंजीरों से बंधा हुआ है।
सही है।
किशन के पास जो मूलभूत सुविधाएँ होती है वो भी उपलब्ध नहीं है। यहाँ पर इनको इसी हालात में रहना पड़ता है। जो भी करना है वो यहीं पर करना है और जो भी खाना पीना वो भी यहीं पर खाना है। इसी हालात में बैठे रहना और गर्मी हो या बारिश हो, कुछ भी कैसे भी हालात हो, यहीं पर इनको रहना है।
गर्मी बारिश।
किशन का कहना ये भी है कि जब बारिश थी तो दो महीने तक ये जो तिरपाल आप सामने देख रहे हो, जब बारिश थी तो ये तिरपाल इनके ऊपर ही था और इसी तिरपाल के नीचे ये किशन था। ये सामने आप किशन का घर देख रहे हो। इसी हालात में किशन का परिवार अपनी जो गुजारा है वो कर रहा है और ये किशन का खेत है और इसी हालात में किशन यहाँ पर बंधा हुआ है। किशन की माँ और पत्नी इनकी लगातार सेवा कर रही है और किशन लगातार जो सरकार है, जो भामाशाह है, उनसे मदद की गुहार लगा रहा है कि कोई ना कोई ऐसा भामाशाह या सरकार आगे आए जो किशन की मदद करे और इस बीमारी से इनको बाहर निकाले। फ़िलहाल किशन दिमागी हालात से ठीक नहीं है। आपको बता दें किशन की जो दिमागी हालात है वो ठीक नहीं है। करीबन दो सालों से इनकी दिमागी हालात ठीक नहीं है। जब आस पड़ोसी परेशान हो गए तो शिकायतें ज़्यादा आने लगी और उसकी वजह से इनके परिवार वालों ने आज से करीबन दो महीने पहले ही इनको इसी हालात में बांध दिया। आपको मैं एक और बात बता दूं, सामने जो आपको खेजड़ी नज़र आ रही है, पहले किशन का कहना है कि मुझे वहाँ पर बांध कर रखा था। जब ज़्यादा बारिश हुई तो मुझे यहाँ पर लाकर परिवार वालों ने छोड़ दिया, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा पानी इकट्ठा हो गया था और पानी में किशन बैठ नहीं सकता था। तो परिवार वालों ने इस जगह एक बोरडी के वृक्ष के नीचे लाकर छोड़ा। मैं आपको जानकारी दे दूं कि किशन के जो कमाई करने वाला कोई नहीं है। फिलहाल ये अपने खेत में काश्तकार, किसी के खेत में काश्तकार बन के गुजारा कर रहे हैं। कम किशन एक ही भाई है।
सर पूछो इसको न्यूज़ लो इससे।
एक ही।
इनके दादाजी थे।
किशन के पड़ोसी हमारे साथ में हैं, इनसे बात करते हैं। किशन की क्या समस्या है? कोई ग्रामीण या कोई भामाशाह आगे आया, सरकार ने कभी मदद नहीं की क्या?
नहीं, किसी ने मदद नहीं की।
अच्छा,
दो साल से यही हालात है किशन की।
दो साल से यह हालात है।
दिमागी हालात है, मेंटल है।
अच्छा,
ना कोई कमाने वाला ना कोई यही है कमाने करने वाला सब कुछ।
किशन ने कितने भाई बहन है?
भाई बहन किशन एक ही है दो भाई एक है ना तीन बहनें हैं।
तीन बहनें हैं। बहनों की शादी हो गई।
शादी हो गई।
अच्छा वो भी किशन ने अपने से ही करवाई खुद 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 ही करवाई।
हम्म किशन ने खुद ही करवाई और किसी नहीं।
अच्छा जब किशन एकदम सही हालात में था।
हम्म।
और उसके बाद किशन की ये हालत कैसे हुई है? ऐसी मेंटल कैसे हो गया एकदम से?
वो तो पता नहीं ऐसे ही
अरे सुनो पड़ी आँख में जने एकदम दिमाग से।
हम्म,
अच्छा।
अचानक ही हुई है।
सर सर ये है ना आजू बाजू वाली ज़मीन ये ये मेरी थी पहले।
मैंने वो रहना।
क्या करे मगा मन खोल मगा।
देखिए किशन की हालात है जो काफ़ी गंभीर है। इसी तरह से एक बोरडी के वृक्ष के नीचे बंधे हुए हैं। आप सभी भामाशाह एक बार किशन की मदद ज़रूर करें। सरकार से भी किशन गुहार लगा रहा है कि सरकार आगे आए और किशन की मदद करे। शिव क्षेत्र से मैं दिनेश कुमावत।